मूली के पराठे दो तरीके से बनते हैं, एक तो मूली को स्टफिंग करके और दूसरा मूली को आटे के साथ गूंद करके। तो हम यहाँ बना रहे हैं मूली को आटे के साथ गूंद करके। यहाँ पर हम लिए हैं हाफ़ के जी आटा है और उसमें डालेंगे 100 ग्राम besan. ये है ajwaine, उसको हल्के से क्रश करके डालेंगे। और नमक अपने स्वाद अनुसार, अदरक और ये मिर्च छोटे छोटे टुकड़ों में हम काट लिए हैं बारीक, और ये धनिया पत्ता इसके भी छोटे छोटे टुकड़ा कर लिए हैं। और हम यहाँ पे डालेंगे मूली। मूली हम 250 ग्राम उसको अच्छे से धो करके घिस लिए थे। फिर हम उसमें डालेंगे हल्का थोड़ा सा हल्दी। इन सबको फिर हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि मूली का जो पानी है उससे जितना आटा गूंथ सकता है वो गूंथ लेंगे। इसको हल्के से अच्छे से मिला लेंगे, तब फिर हम इसमें पानी डालेंगे। पानी को हम पहले नहीं डालेंगे, पानी को हम थोड़े थोड़े करके डालेंगे। जैसे आप नॉर्मली चपाती के लिए आटा गूंथते हैं वैसे ही इसमें आटा गूँथेंगे, बट उससे थोड़ा टाइट होना चाहिए। इतना आधा के जी आटा सानने के लिए एक करीब एक कप पानी लगा। इसको अच्छे से गूँथ लिए हैं। फिर इसमें लास्ट में हम एक चम्मच के करीब फॉर्चून डाल के इसको फिर से एक बार अच्छे से गूँथ लेंगे ताकि ये स्मूथ हो जाए और जब ये हम इसको बेले तो हाथ में ये आटा चिपके नहीं। इसको अच्छे से मिक्स करके हम 10 मिनट छोड़ देते हैं। 10 मिनट बाद चलिए हो गया, हम आ रहे हैं अब चपाती बनाने पे। इसका छोटा सा अपना डो बना ले अपने अंदाज से, जैसे नॉर्मली रोटी बनाते हैं उससे थोड़ा सा बड़ा छोटा टुकड़ा ले ले, डो बना ले और इसके हम सूखा आटा में इसको डस्टिंग के लिए डाल देंगे। और फिर ऐसे कलाई से इसको प्रेस करेंगे और फिर हम बेलेंगे। जैसे नॉर्मली रोटी बनाते हैं आप वैसे ही बेले। और यह ये रोटी जो है पराठा ये हल्की मोटी ही अच्छी लगती है, पूरा पतला नहीं। तो हम इसको ऐसे हर साइड से घुमा घुमा के बेलेंगे ताकि ये गोल शेप में आ जाए। और जब ये चिपकने लगे बेलन में तो हल्के हल्के हम ऊपर आटा से इसको डस्ट कर लेंगे ताकि ये चिपके नहीं। और हर साइड से घुमा के बेले ताकि हर साइड से सेम शेप में आए। ये बहुत इजी है, बहुत ईजी, हल, बहुत कम टाइम में बनती है। ये बन गई है, इसके अब हम सूखे प्लेट में रख देंगे और इसको ऊपर से हम आटा डाल देंगे ताकि जब इसके ऊपर हम दूसरे पराठा रखें तो ये चिपके नहीं। अब सेम प्रोसेस से हम दूसरा पराठा भी ऐसे ही गोल करके बनाएंगे और इस तरह करके हम एक साथ चार से पाँच बना लेंगे। और फिर हम इसको चलते हैं गैस के साइड सेकने के लिए। यहाँ पहले से हम तवा धीपने के लिए दे दिए थे, अब हम इसमें डाल दिए हैं चपाती। इसको करीब चार से पाँच सेकंड तक पकने देंगे, फिर हम इसमें हम पलटा देंगे।
पलट के आठ से दस सेकंड तक पकने देंगे, फिर इसमें आप फॉर्चून लगा सकते हैं। फॉर्चून लगा के इसको अच्छे से मिला देंगे, फिर दूसरे साइड पलट देंगे। इस साइड भी हम फॉर्चून लगा देंगे। फिर इसको अच्छे से मिला करके दोनों साइड से पलट करके इस तरह करची से सेकेंगे ताकि दोनों साइड से अच्छी तरह से पक जाए। प्रेस करके सेकेंगे। ये दोनों साइड से सिक गई है, इसको हम उतार के दूसरे रखते हैं। इसको हम टिश्यू पेपर पे उतार लेंगे ताकि जो भी इसका एक्स्ट्रा oil है सब अब्जॉर्ब हो जाए। अब सेम प्रोसेस से हम दूसरा पराठा भी बनाएँगे। आप इसमें अपनी पसंद का oil या फॉर्चून या फिर बटर कुछ भी डाल सकते हैं जो आपको पसंद आए। और फिर वैसे ही सेम प्रोसेस से हम सारे बना लेंगे। और ये मूली के पराठे तभी ज़्यादा टेस्टी लगते हैं जब इसको तवे से उतार के खाने वाले प्लेट में सर्व किया जाए। उस टाइम इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। इस तरह करके हम सारे पराठा बना लिए हैं। अब इसको हम गर्मा गर्म सर्व करते हैं। अगर आप इसको बच्चे के लिए बना रहे हैं तो इसमें हरी मिर्च ना डालें। इसको आप केचप या फिर हरी चटनी के साथ आराम से टेस्टी से खा सकते हैं।